नमस्कार दोस्तों, मैं रुपेश कुमार और आप देख रहे हैं हमारा इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रिकल चैनल बोल बुलबुल। दोस्तों आज का वीडियो में हम जानेंगे transformer का neutral पॉइंट को earthing क्यों किया जाता है। आप देखे होंगे जितना सारा transformer है, सारे transformer का neutral पॉइंट को ग्राउंड कर दिया जाता है, यानी अर्थ के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है। चाहे पावर transformer हो, कंट्रोल transformer हो, जितना सारा transformer है सारे transformer का neutral पॉइंट को earthing कर दिया जाता है, यानी सेकेंडरी साइड का जो neutral पॉइंट है दोस्तों उसी को earthing कर दिया जाता है। तो ये क्यों करते हैं मैं पूरा आपको डिटेल में समझाने वाला हूं दोस्तों, प्रैक्टिकल करके आपको दिखाने वाला हूं दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे दो कंट्रोल transformer है, तो एक कंट्रोल transformer सही है, दूसरा वाला कंट्रोल transformer खराब हो गया है, जल गया है। तो कंट्रोल transformer को आप लोग कैसे चेकिंग करेंगे, मल्टीमीटर लीजिए, मल्टीमीटर से आप लोग आसानी से टेस्टिंग कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों प्राइमरी वाइंडिंग को चेक कर लीजिए। प्राइमरी वाइंडिंग यानी जहां पे आप लोग पावर सप्लाई देंगे, इनपुट पावर सप्लाई देंगे, 415 वोल्ट यहाँ पे लिखा गया है। तो आप लोग ऐसे मल्टीमीटर से वाइंडिंग सही है कि नहीं चेकिंग कर सकते हैं। transformer सही है कि नहीं ये जानने के लिए आपको उसका कंटिन्यूटी चेक करना पड़ेगा, यानी वाइंडिंग ओपन हुआ है या वाइंडिंग सही है, ये पहले आपको देखना है। तो सबसे पहले दोस्तों प्राइमरी वाइंडिंग का जो दो लीड है, दो लीड को आपको ऐसे मल्टीमीटर से उसका ओम चेक करना है, यानी मल्टीमीटर को ओम पे सेट कीजिए। प्राइमरी वाइंडिंग का दोनों लीड को, दोनों लीड के बीच में रेजिस्टेंस चेक कीजिए। अगर रेजिस्टेंस आ रहा है तो प्राइमरी वाइंडिंग सही है। सिमिलरली सेकेंडरी वाइंडिंग को भी आपको उसका कंटिन्यूटी चेक करना है कि सेकेंडरी वाइंडिंग सही है या सेकेंडरी वाइंडिंग ओपन हो गया है। तो यहाँ पे जो सेकेंडरी वाइंडिंग दोस्तों, वहाँ पे दो वाइंडिंग है, यानी पहला वाला वाइंडिंग में 110 वोल्ट मिलेगा और सेकेंड वाइंडिंग में 240 वोल्ट मिलेगा दोस्तों। यानी प्राइमरी में हम लोग 415 वोल्ट सप्लाई देंगे तो सेकेंडरी में 110 वोल्ट भी मिलेगा और 240 वोल्ट भी मिलेगा। तो ये दो वाइंडिंग को आपको चेक करना है। अगर आपका कंट्रोल transformer में इसी तरह का दो वाइंडिंग है सेकेंडरी का, तो दोनों को आपको चेक करना पड़ेगा। और फिर प्राइमरी टू सेकेंडरी उसके बीच में भी आपको कंटिन्यूटी चेक करना है, ये ओपन दिखाना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, फर्स्ट वाला transformer सही था, अभी हम सेकंड वाला transformer को चेकिंग करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हम लोग primary to secondary continuity check कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, प्राइमरी टू सेकेंडरी 36 ओम दिखा रहा है, जो कि ओपन दिखाना चाहिए। लेकिन जैसे मैंने बोला कि ये transformer खराब है, उसकी वजह से ये वाइंडिंग शॉर्ट हो गया है। Primary and secondary winding short हो गया है, transformer जल गया है, इसीलिए प्राइमरी टू सेकेंडरी के बीच में ये कंटिन्यूटी शो कर रहा है, 36 ओम शो कर रहा है, जो कि ओपन दिखाना चाहिए। तो इसी तरह दोस्तों आप लोग कंट्रोल transformer को चेकिंग कर सकते हैं। इसका इंसुलेशन जल गया है, इसीलिए primary and secondary winding short हो गया है। तो यहाँ से पता चला कि एक transformer सही था, फास्ट वाला transformer सही है और सेकेंड वाला कंट्रोल transformer जल गया है दोस्तों। तो चलिए ये transformer को हम लोग सप्लाई देके देखते हैं कि transformer का जो सेकेंडरी है, सेकेंडरी में कितना आउटपुट मिलता है। अगर प्राइमरी में हम लोग 415 वोल्ट सप्लाई देंगे तो सेकेंडरी में कितना वोल्टेज मिलता है, ये भी हमको चेकिंग करना है दोस्तों। तो अच्छे से देख ले दोस्तों, transformer में दो सेकेंडरी वाइंडिंग है, secondary winding one and secondary winding two. दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि मैं आगे जितना सारा वीडियो लाऊं सारे वीडियो आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन के जरिए मिल जाएगा। क्योंकि सिर्फ इसी चैनल के ऊपर आपको इंडस्ट्री में आप जितना सारा इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट यूज कर रहे हैं, चाहे मोटर हो, transformer, VFD, PLC, ESP, hoist, crane, conveyor, hydraulic, breaker, relay, ये सारे के ऊपर मैं trouble shooting video, practical video बनाता हूं दोस्तों। तो जल्दी से जल्दी हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप transformer के बारे में और कुछ समझना चाहते हैं तो आप मेरा प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, वहाँ पे transformer का बहुत सारा वीडियो है। नहीं तो आप लोग डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों सप्लाई देके देखते हैं कि इसका सेकेंडरी में हमको कितना आउटपुट मिलता है। तो प्राइमरी में हम लोग सप्लाई देंगे 415 वोल्ट। तो 415 वोल्ट के लिए हमको एक थ्री फेज पावर सप्लाई चाहिए, जो कि यहाँ पे अवेलेबल है। यहाँ पे देखिए दोस्तों एक थ्री फेज का एमसीबी लगा हुआ है। तो हम लोग ओआर लेंगे और ओआर से हम लोग transformer एंड ये एमसीबी को कनेक्ट करेंगे, जो कि कनेक्शन हो गया है दोस्तों। अभी आप एमसीबी को ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद चलिए दोस्तों सेकेंडरी में क्या वोल्टेज मिलता है उसको हम मेजर करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एमसीबी अभी ऑन हो गया। अभी मल्टीमीटर को आपको वोल्टेज पे सेट करना है, एसी वोल्टेज पे सेट करना है। और सेकेंडरी साइड में जैसे मैंने बोला कि यहाँ पे दो सेकेंडरी वाइंडिंग है, तो सेकेंडरी साइड में आपको वोल्टेज मेजर करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों प्राइमरी में हम लोग 415 वोल्ट दे रहे हैं और सेकेंडरी में फास्ट वाला जो सेकेंडरी वाइंडिंग है वहाँ पे देखिए दोस्तों 110 वोल्ट एसी सप्लाई मिल रहा है। और यहाँ पे और एक टैप है, प्राइम सेकेंडरी वाइंडिंग का दो टैप है, एक में 110 वोल्ट मिलेगा और सेकंड में 230 वोल्ट सप्लाई मिलना चाहिए, जो कि यहाँ पे 240 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है दोस्तों। यानी सेकेंडरी वाइंडिंग नंबर वन वाला सही है और सेकेंडरी वाइंडिंग नंबर टू वो भी 240 वोल्ट मिल रहा है दोस्तों। यानी हमको पता चल गया कि transformer सेकेंडरी वाइंडिंग सही है, सही वोल्टेज मिल रहा है।
लेकिन दोस्तों जैसा मैंने शुरुआत में बोला कि neutral ko kyun earthing किया जाता है, तो चलिए एक बार दोस्तों हम लोग चेकिंग कर लेते हैं neutral टू अर्थ कितना वोल्टेज मिल रहा है, उसको मेजर करना पड़ेगा कि neutral टू अर्थ कितना वोल्टेज मिल रहा है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, मल्टीमीटर का एक लीड को हमने अर्थ पे लगाया है और दूसरा वाला लीड को हमने transformer का जो जीरो वोल्ट लिखा गया है यानी neutral पॉइंट वहां पे लगाया है। तो कितना वोल्टेज शो कर रहा है देखिए दोस्तों, neutral में हमको लगभग 90 वोल्टेज मिल रहा है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, neutral पे हमको 90 वोल्टेज मिल रहा है और जो 110 वोल्ट वाला सप्लाई वहाँ पे 143 वोल्ट मिल रहा है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो जहाँ पे 240 वोल्टेज दिखाई दे रहा था वहाँ पे 220 वोल्टेज मिल रहा है। तो neutral में हमको कितना वोल्टेज शो कर रहा है दोस्तों, neutral टू अर्थ हमको 90 वोल्टेज शो कर रहा है। तो चलिए दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, यानी neutral पॉइंट जो रहता है दोस्तों वहां पे जीरो वोल्टेज मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ पे 90 वोल्टेज मिल रहा है। तो इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, ये जो neutral पॉइंट है, neutral पॉइंट को हम लोग ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, neutral पॉइंट को हम लोग earthing के साथ कनेक्ट कर दिया। अभी दोबारा हम इसको मेजर करेंगे। पहले हम लोग सेकेंडरी साइड का 0 टू 110 वोल्ट के बीच में मेजर करेंगे और फिर 0 टू 240 वोल्ट बीच में कितना वोल्टेज मिल रहा है उसको भी मेजर करेंगे। तो मल्टीमीटर का दोनों लीड को, एक को लगाया 0 पे, दूसरों को लगाया 110 वोल्ट पे, तो वहाँ पे 100 वोल्ट शो किया। और फिर दूसरा बार 0 टू 240 में वहाँ पे भी 240 वोल्ट शो किया दोस्तों। यानी neutral पॉइंट को हम जब अर्थ पे कनेक्ट किए तो वोल्टेज बिल्कुल वेरिएशन नहीं हो रहा है। मल्टीमीटर में पहले जैसे शो कर रहा था neutral टू 110, 110 शो किया एंड 0 टू 240 वो भी 240 शो किया। चलिए और एक बार neutral टू earthing यानी 0 वोल्ट टू earthing जो पहले 90 वोल्ट शो कर रहा था वो कितना शो कर रहा है उसको थोड़ा मेजर करते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, वो बिल्कुल 0 वोल्ट शो किया। तो अभी हम क्या करेंगे दोस्तों, ये जो neutral पॉइंट को हमने ग्राउंड पे लगा दिया था उसी वायर को खोल देते हैं। देखिए दोस्तों, मल्टीमीटर कनेक्ट हुआ है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, 85 वोल्ट शो कर रहा है। यानी neutral पॉइंट को जब हम अर्थ में लगा दिए तो जीरो शो किया और जब हम इसे वहां से हटा दिए तो दोबारा से ये 90 वोल्ट शो किया दोस्तों। तो अभी आपको पता चल गया दोस्तों कि, कि सेकेंडरी साइड का जो जीरो वोल्ट neutral सप्लाई है उसको earthing क्यों किया जाता है। earthing करने से ही उसका सही वोल्टेज यानी सही मायने वो neutral होता है, जीरो वोल्ट शो करता है। तो जहां पे भी आपका कंट्रोल transformer लगाया है दोस्तों, वहाँ पे चेक कर ले कि वहाँ पे neutral पॉइंट अर्थ के साथ कनेक्ट हुआ है कि नहीं। अगर नहीं हुआ है तो उसको कनेक्ट कर देना चाहिए। तो आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो देखने के बाद आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें और, और देखते रहिए इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रिकल चैनल बोल बुलबुल। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।